तो मैं आप सभी का स्वागत करता हूं और यहाँ पर मैं आपको बताने जा रहा हूं आज का मेरा टॉपिक क्या है। ये मेरी छवि से थोड़ा सा अलग है, मैं बहुत गंभीर मुद्दों पे बात करता हूं और आपके मैनेजमेंट पे बात करता हूं, लेकिन ये भी मुद्दा आज की डेट में बहुत गंभीर हो चुका है जो टाइम मैनेजमेंट नहीं करने दे रहा है। कहानी की शुरुआत होती है और मैं टाइम मैनेजमेंट के लिए जो मेरे वीडियोज़ हैं बहुत पसंद किए जाते हैं और जो मेरे मेथड्स हैं, चाहे वो चार्ट मेथड हो गया या जो आपको टाइम किल करने वाले जो मेथड है one day in my life, मैंने बहुत से अलग अलग तरीकों के टाइम मैनेजमेंट के वीडियोज़ जो आपके काम के हैं वो मैंने इस पर डाले और मैंने वहाँ पर बच्चों से जो है उनका टाइम मैनेजमेंट डायरी मांगी और मैंने उनको बताया कि एक दिन में टाइम किलर्स कौन कौन से हैं, कि आप कौन कौन से टाइम वो जो है जो आपका टाइम किल करते हैं, कौन सी चीज़ें हैं जो 24 घंटे आपके पास भी हैं, टॉपर के पास है, तो वो कौन सी चीज़ें हैं जो आपको नहीं करने को मिल रही, आपको समस्या हो रही है। तो इस पे लेकर तमाम तरह की मेरे पास जब उनकी डायरीज के पन्ने और उनके तमाम इनपुट आया कि टाइम मैनेजमेंट वो क्यों नहीं कर पा रहे और किलर्स वहां पर कहाँ हैं। और हमें लगता था कोई दोस्त है, कोई मतलब एक आदत है। वहां जब मैंने उसको अध्ययन करना शुरू किया तो मुझे लगा ये एक बहुत बड़ा टाइम किलर है जो मेरी सारी कोशिशों पर पानी फेर दे रहा है। चाहे टाइम मैनेजमेंट के तरीके बता दो, मोटिवेट कर दो, किताबें बता दो, तमाम तरह की चीज़ें कर दो, लेकिन इनके अंदर इनकी जीवन दैनिक जीवन में कोई एक ऐसी चीज़ है जो इनके पूरे टाइम को किल कर रहा है। मुझे लगा अब मुझे इस खुले मंच पर आप सभी से ये बात करना चाहिए और आप इसको शायद तैयार हों। मेरे सामने लगातार एक प्रश्न आया, लगातार ये आपकी तरफ से प्रश्न आया कि सर पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है, टाइम मैनेजमेंट नहीं हो पा रहा है। तो मैंने उसके कारणों को जानने की कोशिश की और पिछले कुछ समय से मैंने देखा कि जब से खासतौर पे सोशल मीडिया जो लोगों तक पहुंच बना रहा है, जो फेसबुक पेजेस हैं, जो आपके इंस्टाग्राम पेजेस हैं, जहां से लोग एक दूसरे को बहुत आसानी से जो नेटवर्किंग है वहां पर हो पा रही है, वो युवाओं के मन में, हमारे यूथ के मन में, चाहे वो लड़के हों चाहे लड़कियां, बहुत मुखर होकर उन्होंने मुझसे ये बात कही। तो वहां पर एक जो है वो एक बड़ी समस्या आई। ये समस्या जो है वो इसका मतलब ये नहीं कि सिर्फ आप किसी व्यक्ति से अफेक्शनेट हैं, ये ज़बरदस्त एक तरह देखा जाए किसी को गेम खेलने की बहुत आदत लग गई है, तमाम तरह की कॉल ऑफ ड्यूटी, पबजी और इस तरह के तमाम तरह के गेम्स, किसी को सोशल मीडिया की लत लगी हुई है, कोई किसी व्यक्ति के साथ, किसी जो है वो गर्ल या बॉय के साथ जो है इन्वॉल्व है। तो ये एक बहुत बड़ा एक डायमेंशन मेरे सामने आया। तो मैंने पूछा कि पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है, उसका कारण क्या है? तो उसके कारण की जांच पड़ताल में लगा कि या तो किसी के साथ दिल लगा हुआ है, यानी व्यक्ति हो गया, या कोई वस्तु भी हो गई, कोई आदत हो गई, किसी को वेब सीरीज देखने की आदत है, किसी को पोर्नोग्राफी देखने की आदत है, किसी को तमाम चीजें हैं, और या दिल टूट गया, मतलब वहां से हम एक डाइवर्स ही हो गए और अंदर घृणा, विद्वेष, ये सब चीजें जो है वो अंदर घुसती चली गई। जब मैं मेडिटेशन की क्लास में ग्रेटिट्यूड मेडिटेशन करा रहा था तो उस दिन मुझे कई लोगों ने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया जब मैंने उनसे कहा कि जिसने तुम्हारे साथ गलत किया है, तुमने किसी के साथ गलत किया, उसको माफ कर दो, उसको जाने दो, ठीक है, उसको फ्री करो और किसी भी इमोशन के साथ बंद हो गए तो कभी भी ध्यान नहीं लगा पाओगे। उस दिन कई लोगों ने मुझसे अपने एक्सपीरियंस शेयर किए, तो मुझे लगा अब इस खुले मंच पर हमें बात करनी चाहिए। अब देखता हूं कि मैं इसको लॉजिकली कितना साइंटिफिकली एनएलपी के हिसाब से, ये नहीं कहूंगा कि ये सही या गलत है, मैं कोई समाजशास्त्री नहीं हूं, मैं एनएलपी के हिसाब से आपको इसकी ट्रुथ की तरफ लेकर जाऊंगा बिना सही और गलत की परिभाषा के। मैं आपको बताऊंगा यथार्थ क्या हो सकता है और आप इसको कैसे खुद ही हैंडल कर सकते हैं। इसमें ना कोई चीज अच्छी है और ना कोई चीज बुरी है। अगर कोई भी ये वीडियो या आज की क्लास ये आपके प्रश्न से निकल कर आई, आपके अंदर ये चलने वाला जो एक अजीब तरह का सेगमेंट है, जो बच्चे जो 99% बच्चे टाइम मैनेजमेंट नहीं कर पा रहे हैं, उनके पीछे कोई भी हो सकता है, वो किसी के चीज के साथ भी अफेक्शन हो सकता है, वो गेम, सोशल मीडिया, वो तमाम तरह की चीजें। ये आपका जो सेगमेंट है वो मैं उन्हीं के बीच में बात कर रहा हूं। तो मैं यहां सही और गलत जस्टिफाई नहीं करूंगा। यहां मैं सिर्फ आपको आपके न्यूरो लिंग्विस्टिक यानी आपके ब्रेन के साथ जो प्रोग्रामिंग है उसके साथ आपको परिचित कराऊंगा और आप खुद समझ पाएंगे कि एक्चुअली में चीजें कैसे होती हैं। चलिए हम शुरुआत करते हैं। और ये एक ऐसा वियर्ड टॉपिक जिसमें मैंने कभी इंटर पब्लिक मंच पे नहीं किया, तो आपके समर्थन की आवश्यकता है। जो मुझे आपका फीडबैक मिला मैं उसी बेसिस जो मेडिटेशन में, ग्रेटिट्यूड मेडिटेशन में मुझे मिला, जो इस तरह से जो मुझे मेरे पास क्वेश्चन आते हैं कि आप टाइम मैनेजमेंट क्यों नहीं कर पा रहे हैं, तो उस तरह से मुझे जो मिला मैं उसके बारे में आज बात करने जा रहा हूं, राइट। तो चलिए, ये हमारे यूथ की एक बड़ी आ, सिंपल सी प्रॉब्लम है। आज की डेट में ये बहुत ही ईजिली हो गया, क्योंकि पहले लोगों को आपस में मिलना पड़ता था, अब सोशल मीडिया के थ्रू, अकाउंट्स के थ्रू तमाम जो है वो लोग एक दूसरे के साथ मिलते हैं, एक दूसरे के साथ मल्टीपल रिलेशनशिप में भी इन्वॉल्व रहते हैं। और अब चीजें समाज में एकांतता, पहले तो ज्वाइंट फैमिलीज हुआ करती थी, तो हम कहीं भी जा रहे हैं, कहीं भी आ रहे हैं, हमें कोई ना कोई देख रहा होता, हमारा उत्तरदायित्व होता। आज की डेट में न्यूक्लियर फैमिलीज हैं, पेरेंट्स अलग कमरे में सो रहे हैं, आप अलग कमरे में हैं, तो आपके पास एक निजता है। और जब आप 18 साल के भी नहीं हुए और आपको ये प्राइवेसी मिल रही है, वो उस यूथ में जहां पे आपकी हार्मोनल एक्टिविटी बहुत ज्यादा है, ये प्राइवेसी, और एक दूसरा आपके हाथ में स्मार्टफोन है, सोशल मीडिया है, आप एक दूसरे को लाइक डिसलाइक लगातार कर रहे हैं, तो ऐसे में एक वर्चुअल बॉन्ड जो है वो क्रिएट बहुत आसानी से हो जा रहा है। ये कुछ दिनों में, कुछ हफ्तों में, ये जानने के लिए किसी व्यक्ति को सालों की आवश्यकता नहीं है। तो आज की डेट में ये बहुत ईजिली हो जा रहा है और कई लोगों के साथ हो रहा है। सो, हमारे यूथ के साथ बहुत सी चीजें चल रही हैं। आज हमारे मोबाइल में वो चीजें मौजूद हैं जो हमें पढ़ाई से बहुत दूर लेकर जा सकती हैं, हमें टाइम मैनेजमेंट को, बढ़िया से बढ़िया टाइम मैनेजमेंट को हमेशा के लिए बर्बाद कर सकती हैं। आज हमारे मोबाइल में ही ओटीटी प्लेटफॉर्म अवेलेबल है, वेब सीरीज अवेलेबल है, तमाम तरह की जो है वो आप तमाम इस तरह के चैनल्स हैं जहां पर आप ढेर सारे फ्री में भी आप देख सकते हैं, वो लीक हो जाते हैं वीडियोज नेटफ्लिक्स के और इस पर आपको आसानी से उपलब्ध हो जाते हैं। सो, ऐसी कंडीशन में आज की डेट में जो हमारे दिमाग को भटकाने वाली चीजें हैं वो बहुत ज्यादा हैं। मेरी बात अगर पहुंच रही हो तो मेरे समर्थन अपने मैसेज के साथ दीजिएगा कि क्या मेरा टॉपिक सही है और क्या मैं आज इसके बारे में आपसे कुछ विस्तार से बात कर सकता हूं। याद रखिएगा, मैं पूरे वीडियो में आपको सही और गलत जस्टिफाई नहीं करूंगा। ये हमारे जीवन का एक हिस्सा है, आप मान के चलिए। ये हमारी लाइफ, हमारी एज का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। इससे बचना अगर आपने देखा होगा भगवान श्री कृष्ण ने भी अगर जो भगवत गीता में कहा है कि काम, क्रोध, लोभ, मोह, ये चार ऐसी बुराइयां सभी धर्म ग्रंथों में सभी जगहों पे इसी के बारे में बात की गई है। तो काम, क्रोध, लोभ, मोह इसी के ही हमारे साथ आता है, यानी कि integral part of human life है। अब हमें एक विद्यार्थी जीवन में, एक स्टूडेंट लाइफ में हमें इसके साथ होते हुए भी अपने लक्ष्य को नहीं भूलना है। इसी के लिए मैं आपसे बात करने जा रहा हूं। लबासना हमारे दिल में बसता है, हमारे जीवन का एक पर्पज है। हम जो नेशन बिल्डिंग प्रोसेस में इन्वॉल्व हो चुके हैं। जिस दिन हमारी आंखों में ये सपना जग गया था कि हमें लबासना जाना है, हमें सिविल सर्विसेज में पहुंचना है, तो उसी दिन हमारी मोहब्बत, हमारा प्यार, हमारे दिल में जो जगह है वो लबासना ले ले ली। तो जब दिल में एक व्यक्ति पहले बैठ गया है, लबासना जैसा ख्याल बैठ गया, तो हमें कहीं और बात ही नहीं करनी है। तो अब हम उसके बारे में लगातार आपसे जो है वो अब बात करने जा रहा हूं कि कैसे आप अपने आप को ट्रैंक्विल कर सकते हैं, कैसे आप अपने आप को फोकस कर सकते हैं। अब बात करते हैं हमारे जीवन में हमारी यूथ को प्रॉब्लम आती कहाँ है। प्रॉब्लम आती है इमोशंस के चार नाम हैं, ठीक है, ध्यान से समझिएगा। हम बहुत कैजुअली उसको कह देते हैं कि भाई फलाना पर्सन से लव है, फलाना सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म मेरा प्यार है, फलाना फोन, कई लोगों को मैंने देखा फोन के लिए भी लोगों को बहुत भयानक अफेक्शन होता है, काश वो आईफोन अभी मुझे मिल जाए, ये हो जाए। तो बेसिकली हमारे पास चार शब्दावलियां होती हैं, इसी में हम सबसे ज्यादा कंफ्यूज होते हैं। There are four languages to express our feelings. एक को हम लोग लव, प्यार कहते हैं, एक अफेक्शन होता है यानी हम किसी के प्रति एक आकर्षण या लगाव महसूस करते हैं, एक डिजायर होता है, चाहत होती है उसको पाने की, हमें वो मिल जाए, ठीक है। हमें हमेशा डिजायर मतलब वो एक हमें व्याकुलता एक जो भावना लेकर आता है, बेचैनी लेकर आता है। और एक होता है केयर, यानी हम देखभाल करते हैं। बेसिकली हम इन चारों भावनाओं के लिए हम एक ही शब्द का प्रयोग कर देते हैं कि भाई किसी के लिए हमारा प्यार है, लेकिन हमें अगर ये अंतर समझ में आ जाए तो हम समझ पाएंगे कि इस इमोशन को हैंडल कैसे करना है। मुश्किल ये होती है कि जब हम इमोशन को समझ नहीं पाते हैं, इमोशन को जब हम समझ नहीं पाते तो हम उसको हैंडल नहीं कर पाते हैं, राइट। ये एक ऐसा चीज है, मतलब ऐसी जिसे कहते हैं ना, आग का प्याला आपके हाथ में है और आग का प्याला, ये भावनाओं का जो ज्वार इस उम्र में बहुत ज्यादा होता है, इसमें गलत सही की कोई बात नहीं, ये नेचुरल है, ये बायोलॉजिकल है, आपके हार्मोनल एक्टिविटी के थ्रू ऐसा होता है और ये खास एज के लिए होता ही होता है और हर युग में होता चला आया है, चाहे वो प्राचीन रहा हो चाहे अभी नवीन रहा हो, हर युग में होता है। तो इसके लिए सही और गलत की धारणा को अपने दिमाग से निकालकर फेंक दीजिए। सवाल है कि जो पहले हमारे पास सामाजिक संस्थाएं थी या जो हमारे पास तरीके थे, उसमें हम इमोशन को हैंडल करना जानते थे। अगर हम ब्रह्मचर्य की बात करें या गुरुकुल शिक्षा की बात करें, आगे चलकर हम नैतिकता की बात करें, ज्वाइंट फैमिलीज की बात करें, समय के साथ हमें इस इमोशन को हैंडल करना या तो हमें आता था या हमारे पास परिवेश ऐसा होता था जहां पर हम अपने आप को बहुत फ्री नहीं महसूस कर पाते थे, तो हम इन इमोशन को कंट्रोल कर लिया करते थे या हैंडल कर लिया करते थे और समाज की एक रीतियां बनी रहती थी। लेकिन जैसे जैसे हमारा समाज वेस्टर्नाइजेशन की तरफ जाने लगा, हम जैसे जैसे ओपन होने लगे और हमने ओपन यानी खुलापन, चाहे वो अभिव्यक्ति में हो, एक्सप्रेशन में हो, बोलने में हो, फोटोज भेजने में, सोशल मीडिया के थ्रू हो, हमारा जो ये एक ओपननेस आने लगा और हमारे ऊपर जो बाउंडेशन थी वो जब खत्म होने लगी, हम धीरे धीरे समय के साथ अचानक से खुल गए। हमें अचानक से युद्ध क्षेत्र में डाल दिया गया जहां सोशल मीडिया है, फेसबुक है, और लेकिन हमें युद्ध के नियम नहीं बताए गए।
तो हम आज की डेट में हमारा यूथ इन इमोशंस को हैंडल नहीं कर पा रहा है, सिर्फ इतनी सी प्रॉब्लम है। और इमोशन को हैंडल करने का एक ही तरीका होता है, इमोशन को समझना, to understand what is this. तो हम इसको टैबूज के रूप में लेते हैं। समाज का एक हिस्सा इसको गलत कहता है, समाज का दूसरा हिस्सा इसको फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन कहता है कि नहीं ये तो तुम्हारा राइट है, ये तुम्हें करना चाहिए। लेकिन इसमें कोई भी हमें सही तरीके से इसके बारे में डिस्क्राइब नहीं करता कि इमोशन को हैंडल कैसे करना है। नतीजा क्या हो रहा है आज की डेट में, आपने देखा और रेप की घटना आज किसी को बताने की आवश्यकता नहीं है कि उसमें एक बहुत बड़ा फॉर्म जो होता है वो एक ऐसी इमोशन जो होती है, जो सेक्सुअल डिजायर्स होती हैं, उसको जो आदमी पूरा करने के लिए वहशी दरिंदा होता चला जा रहा है। मेरी ये, मेरे जो ये मैसेज है बहुत क्लियर है, ठीक है। आपने देखा होगा छोटे बच्चों को जिनको भगवान कहा जाता था, भगवान के रूप में पूजा जाता था कि छोटे बच्चों में ईश्वर बसते हैं, आज वो भी रेप का शिकार हो रहे हैं। जानवरों को तक मनुष्य नहीं छोड़ रहा है। तमाम इस तरह से आपने देखा एसिड अटैक की घटनाएं बढ़ रही हैं, छेड़खानी की घटनाएं बढ़ती चली जा रही हैं और हर तरफ से आपने देखा होगा कि एक अलग ही माहौल बनता चला जा रहा है। मैं रिपोर्ट्स पढ़ रहा था तो उसमें यह दिखा कि गूगल के सर्च इंजन के बाद, यूट्यूब के बाद पोर्नोग्राफी साइट्स भारत में, पूरी दुनिया में चौथे नंबर पर आती है जिनको सर्च किया जाता है। और इनको सर्च करने वाला जो एज ग्रुप है वो 34, 35 तक की एज ग्रुप का है, जो 12 से लेकर जो है वो 34, 12 साल के बच्चे। हमारे यहाँ वयस्कता की जो उम्र होती है वो 18 साल है। 12 साल के बच्चों से लेकर 34 साल तक के लोग सबसे ज्यादा इसको पूरी दुनिया में सर्च कर रहे हैं, ये आंकड़े बता रहे हैं। नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो का डाटा कहता है कि महिलाओं के खिलाफ जो यौन अपराध है उसमें लगातार बढ़ोतरी होती चले, और सिर्फ महिलाओं के खिलाफ नहीं, अब ये बच्चों के खिलाफ, मेल के खिलाफ भी ये लगातार बढ़ता चला जा रहा है। इसका मतलब है कि we are unable to handle the emotions. दूसरा, डिप्रेशन के आंकड़े जब आते हैं भारत के, तो वो बताते हैं कि हमारे 50% यूथ, मैं बात को ध्यान से समझिएगा और आप इसको चेक भी करिएगा, 54% यूथ, आप इसको मजाक लेंगे क्योंकि भारत में जो पागलपन है, मेंटल डिप्रेशन यानी मेंटल जो इलनेस है, उसके बारे में परिभाषाएं सही नहीं है। 50% यूथ किसी ना किसी रूप में अपने इस एज फैक्टर की वजह से आप किसी ना किसी रूप में डिप्रेशन का शिकार हैं। और वो दोस्ती इसलिए करते हैं कहीं अकेलेपन का शिकार ना हो जाए, और वो जो है वो किसी भी रिश्ते के टूटने, ब्रेकअप होने, तमाम इन सब चीजों की वजह से डिप्रेशन का शिकार है, या कभी ना कभी शायद आपको भी इसका शिकार होना पड़ा होगा, राइट। तो अब हम इसके बारे में हम बात कर रहे हैं। जैसे अभी एक सज्जन है आयुष गुप्ता, इन्होंने लिखा सर मुझे किसी से लव हुआ ही नहीं। यहां लव मैं पर्सन की बात ही नहीं कर रहा हूं, मेरी बात को गहराई से समझने। बहुत लोग जो है कॉमेडी इमोजीज भेज रहे हैं, सब कुछ, कोई बात नहीं है। मैं उन आंकड़ों की बात कर रहा हूं जिसका मेरा देश फेस करने जा रहा है। मैं उस देश का प्रतिनिधित्व करता हूं जहां पर देश में सबसे ज्यादा, विश्व की सबसे ज्यादा युवा आबादी है, लेकिन मेरे जो आंकड़े हैं मुझे डरा रहे हैं कि चौवन परसेंट यूथ किसी ना किसी रूप में डिप्रेशन का शिकार हो रहे हैं, वो सुसाइड कर रहे हैं, वो हेट क्राइम कर रहे हैं, वो एसिड अटैक कर रहे हैं। क्या आपने नहीं देखा या आपने नहीं सुना या आपने आंखें बंद कर ली हैं? तो आप अगर कबूतर प्रभाव यानी पिजन इफेक्ट में हो कि मैं आंखें बंद कर लूंगा तो बिल्ली मुझे नहीं देखेगी, ऐसा नहीं होता समाज में। अगर आप आंखें बंद कर लोगे, आप सोचोगे अरे मेरे लिए तो मैंने तो ईयरफोन प्लग इन कर लिए हैं, अब तो मैं गाने सुन रहा हूं, मुझे तो संसार में होने वाली चीखें, जो होने वाले बलात्कार, जो है यौन आचार, ये मुझे दिखाई नहीं पड़ रहा है।
तो मैं उन लोगों को संबोधित ही नहीं कर रहा हूं। ये तो ओजांकियन फैमिली है जिनके मन में एक आग जलती है कि परिवर्तन की मशाल हमेशा अंदर से निकलकर बाहर आती है, तो हम तो उनके बारे में बात कर रहे हैं। तो यहां पर जो भी बड़ी गंभीरता समझिएगा कि जिस राष्ट्र की इतनी बड़ी युवा आबादी में चौवन प्रतिशत लोग किसी ना किसी रूप में डिप्रेशन, मानसिक या तनाव का जो सामना कर रहे हैं, और उसमें भी जो तमाम रिलेशनशिप संबंधी है सेगमेंट है उसके बारे में अगर बात हो रही है तो आप ये समझिए कितना ही गंभीर है। मैं आपको दूसरा आंकड़ा दे रहा हूं, भारत में लगातार जो डिवोर्स के केसेस हैं वो बढ़ते चले जा रहे हैं और उसमें जो सबसे बड़ा नुकसान हो रहा है वो हो रहा है वो उन बच्चों का जिनके ऊपर माता या पिता में से किसी एक का ही प्यार मिल रहा है, उनकी जो अथॉरिटी है वो एक दी जा रही है। अभी हाल ही में मैंने केस देखा। और दूसरा सबसे बड़ी बात हो रही जो बुजुर्ग हैं जिन्होंने अपने बच्चों की शादी इसलिए की कि, कि आगे चलकर एक परिवार हो, सुख से वो रह सके, अपने बुढ़ापे को जी सके। मेरी बात को ध्यान समझिएगा, आज वो बुजुर्ग इस पति पत्नी के झगड़े, डिवोर्स होने के कारण आज वो वृद्धावस्था आश्रम में रहने के लिए मजबूर हैं। क्या मैं सही बोल रहा हूं? क्या मेरा मैसेज क्लियर है? एक छोटी सी भावना, परिवारों को तोड़ने की भावना, ये कितनी बड़ी सामाजिक बुराई को जन्म दे रही है, कितनी सामाजिक बुराइयों को जन्म दे रही है, जरा इसकी जो सीवियरिटी है, इसकी गंभीरता, इसके विषय में आप सोच कर देखें। अगर मैं सही हूं तो मुझे अपना मैसेज लिखकर बताएं कि मेरा मैसेज बिल्कुल क्लियर है आप तक। अगर मैं वहां तक पहुंचा तभी मैं इस इमोशन को हैंडल करने का तरीका आपको बताऊंगा, क्योंकि अगर ये लगेगा कि ये मुद्दा फालतू है, ये मुद्दा आपके प्रश्नों से नहीं निकल कर आया, तो मैं इस क्लास को अभी के अभी स्टॉप कर दूंगा। और यहां सिर्फ व्यक्ति के प्रेम की बात नहीं हो रही है, ये हमारा मोबाइल हमारा सबसे बड़ा दुश्मन बन जाता है। जब ये सोशल मीडिया अफेक्शन, एक क्लिक, जरा सा एक पिंग हुआ और हमारा ध्यान भटक जाता है, किताबें किनारे रह जाती हैं, फोन हमारे हाथ में आ जाता है। जब हम फोन पे विकीपीडिया पढ़ने की बजाय हम धीरे धीरे कहीं और चले जाते हैं, तब हमारी बात हो रही है। जब हमारी बात हो रही कि कोई भी वेब सीरीज आई, अंदर से कौतूहल हो रही, अरे मुझे सारे के सारे देखने हैं, और हमें नहीं पता होता कि वो चौबीस घंटे अड़तालीस घंटे हमारे जीवन के कितने इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। मैं सभी की बात कर रहा हूं, मैं बात कर रहा हूं कि मामला कितना गंभीर है। आपकी बात कर रहा हूं कि आपके अंदर अगर कुछ चल रहा होता, क्या आप किसी से कह पाते हैं? आप किसी को अपना चोट दिखा सकते हैं कि ये देखिए मुझे चोट लग गया, ये देखिए मेरे घाव आ गए, लेकिन अंदर क्या चल रहा है ये किसको आप बताएंगे? ये बताते तब हैं जब व्यक्ति आज आपको ये पता होगा कि हमारा यूथ कितना ज्यादा ड्रग्स का सेवन करने लगा है। आज उसकी ड्रग्स जो है उसकी पूरी लाइफ का एक बड़ा हिस्सा होता चला जा रहा है, और ये आंकड़ों से आज आप परिचित मुझसे शायद ज्यादा होंगे। आज आपको पता होगा कि यूथ में नशाखोरी का मामला कितना ज्यादा बढ़ता चला जा रहा है। डिप्रेशन, हार्ट ब्रेक, रिवेंज, बदला लेना, ये सब आज की डेट में क्या हमारे समाज में बहुत कॉमन नहीं हो चुका है? क्या आप होने वाली महिलाओं के खिलाफ होने वाला यौन अत्याचार, एक तरफा प्यार, एक तरफा प्यार के लिए की जाने वाली हत्याएं, रेप, एसिड अटैक, क्या आप इनसे परिचित नहीं हैं? तो मुद्दा तो बड़ा गंभीर है, यह हमारे आपके और समाज के बीच का मुद्दा है। हमारे आंख बंद कर लेने या उस मुद्दे से हट जाने से वो मुद्दा खत्म नहीं हो जाता, उसकी गंभीरता उतनी ही गंभीर बनी रहेगी, वो उतना ही गंभीर रहेगा। और हो सकता है, कहते हैं ना कि एक दिन ये भस्मासुर आपके घर भी पहुंचेगा।
तो ये पहुंचना तो जरूरी है, लेकिन मेरा सवाल है कि मेरा बच्चा क्यों नहीं पढ़ पा रहा है, ओजांकियंस क्यों नहीं अपने 24 घंटे को यूटिलाइज कर पा रहे हैं, क्या कारण है कि वो रोक रहे हैं? वो चाहे एक ही ओजांकियन क्यों ना हो, मैं ये नहीं कहूंगा कि हजारों लोग मेरी वीडियो देखें, नहीं, वो अगर एक भी है और मैं उसकी समस्या का समाधान कर पाया तो मेरे जीवन का जो आज के दिन का मकसद है वो सफल हो जाएगा। तो अगर सुनना है तो आगे हम सुनते हैं कि एक इमोशन होता है, इसमें सही और गलत के बीच में मत फंसना। समाज की डिफिनीशन इसमें बहुत ही अलग है, ये सही और गलत नहीं है। ये मान के चलो कि ये उम्र का एक फैक्टर है जो होगा ही होगा, इसको कोई भी नहीं कह सकते। भारत की भूमि वो है जहां पर कामदेव यानी वो देवता के रूप में रखे गए। आप देखिए, अगर भारत की भी आप माइथोलॉजी की भी स्टडी करेंगे, भारत भूमि की स्टडी करेंगे, तो यानी माना गया कि ये जो डिजायर है, लस्ट है, ये हमारे जीवन का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। अगर कभी भी आप खुले मन से इसका अध्ययन करेंगे तो इसका मतलब ये एक इमोशन है। तो अगर हम इमोशन को सही तरीके से हैंडल करना सीख जाएं, और हमें बताया जा चुका है, हमारे एंशिएंट लिटरेचर में इसके बारे में बात हो चुकी है, अगर हम इसको सही तरीके से हैंडल करना शुरू हो जाएं तो किसी भी तरह के सदमे से हम बहुत आसानी से निकल सकते हैं। तो इमोशन को समझने के लिए हमें उसकी भाषा को समझना बड़ा जरूरी है। इमोशन की भी अपनी भाषा होती है और हम गलती वहां कर जाते हैं जहां पर हमें सही शब्दों का परिचय नहीं कराया जाता। जैसे भारत में एक शब्द है सेकुलरिज्म, और इस सेकुलरिज्म के नाम पर पूरा देश अलग-अलग तरीके से भाग रहा है, अलग-अलग तरीके से व्याख्या कर रहा है, और कोई नहीं जानता कि एक्चुअली में क्या है, और कोई नहीं जानता कि सेकुलरिज्म वो स्थापित कर रहा है या सेकुलरिज्म की वो ऐसी तैसी कर रहा है। तो कोई भी इसके बारे में स्पष्ट नहीं है, एक ऐसा शब्द है। उसी तरह जब हम इमोशन की बात करते हैं तो चार शब्दों से हमारा परिचित होता है और हम चारों का मतलब एक ही मान लेते हैं। अब हम अगर इसका मतलब समझ जाएं तो हम इस भावना को समझ पाएंगे, और भावना को समझने के बाद हम आसानी से इस पे हम जो है क्या कर पाएंगे, इस पे कंट्रोल कर पाएंगे। एक होता है लव, एक होता है अफेक्शन। किसी भी चीज के लिए आपको अचानक से, मैंने देखा कि आ, मेरे सामने एक आ, बच्चा था, उसको आईफोन का अफेक्शन हो गया कि वो बच्चा, अब उसने रोना पीटना, घर में माहौल बड़ा खराब करके रख दिया कि आईफोन चाहिए, ठीक है, अपने बाप से लड़ना, यहां तक कह दिया कि ये बाप नहीं मेरे, ये वाली स्थिति हो गई थी। मतलब पिता को अंत में झुकना पड़ा और वहां पर बच्चे को लाकर जो है वो फोन देना पड़ा। लेकिन उस बच्चे को नहीं पता कि उस पिता को कितनी कीमत उसकी चुकानी पड़ी। उसने उस बच्चे की जिद के आगे, तो अफेक्शन हम किसी भी चीज के लिए हमारा हो जाता है। हम कई बार अफेक्शन को अपना लव कहते हैं कि ठीक है कि अफेक्शन हो गया, तो ये लगाव जो होता है ये एक वर्ड हो गया। डिजायर, हम किसी चीज को पाना चाहते हैं, मतलब वो किसी चीज तरह से हासिल हो जाए। वो कबीर सिंह मूवी जैसा जो हो गया कि नहीं मुझे हासिल करना है, नहीं मिला, अगर मेरी नहीं हुई तो हम इसको मिटा के रख देंगे, चाहे वो वाली स्थिति हो जाती है। कई बार बच्चों में भी ये प्रवृत्ति पाई जाती है और कई बार युवाओं में भी ये प्रवृत्ति आती है कि भैया वो फलाने को प्यार किया, मेरी नहीं हुई तो हम उसको मार देंगे या उसको मार देंगे। आपने देखा इस तरह की तमाम हत्याएं होती रहती हैं। एक डिजायर वर्ड होता है, डिजायर में लस्ट इन्वॉल्व होता है, उसमें एक सेक्सुअल एक्टिविटी भी इन्वॉल्व हो जाती है। चौथा वर्ड है केयर। ये एक अलग ही तरह का वर्ड होता है जो इन सभी के साथ तो मिला होता है, लेकिन इसका महत्व बहुत ज्यादा होता है। तो बेसिकली हमारी आज की जो पीढ़ी है वो पहली बात यहां ध्यान से समझिएगा, अफेक्शन और डिजायर को वो लव का नाम देती है।
सबसे महत्वपूर्ण बात है, क्या किसी चीज के प्रति मेरा बहुत ज्यादा मोह पैदा हो रहा है, किसी चीज के प्रति मैं बहुत ज्यादा ड्राइव हो रहा हूं, किसी चीज के प्रति मैं अपने अस्तित्व को किनारे कर कर उसके साथ जो है जोड़ता चला जा रहा हूं, उसके अनुरूप ढलता चला जा रहा हूं, तो ऐसी कंडीशन में ये अफेक्शन है, यानी कि वो क्या हो रहा है, वो एक आकर्षण है। याद रखिएगा, अभी मैं आपको ऊर्जा के नियम समझाता हूं और वैज्ञानिक तरीके से बताऊंगा कि कैसे ये सारी चीजें एक दूसरे को काउंटर करती हैं।